तो यहाँ पर जो हम बात कर रहे थे, मैंने आपको पिछली क्लास में भी करा दिया है Junior Assistant और आपका स्टेनो के लिए उत्तर प्रदेश का जो जीके है वो मैं आपका करा रहा हूँ। यहाँ पर यूपी का जो जीके है बीस नंबर का, उसमें आपको सारा इसमें कवर कराने वाला हूँ। और इसमें मैं पिछली क्लास आपको बता दी है, अगर आपने पिछली क्लास नहीं दी है तो वो क्लास आप ले सकते हैं जाकर के, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो पिछली क्लास देख लीजिए जा कर के। अब इसमें जो आगे बचा है वो इसमें आपका कराने वाला हूँ, ठीक है, जो कल बच गया था। उसके बाद इसमें आज हम इसको ख़त्म कर देंगे पहले चैप्टर को, उसके बाद इसमें दूसरा चैप्टर लेंगे फिर बाद में, ठीक है। तो सारा इसमें ज़िले किसकी सीमा मिलती है, कितने मंडल हैं, वो मैंने सारा इसमें करा दिया था। अब आगे आज के टॉपिक में जो बात करेंगे, देखिए ये आपका Junior Assistant के एग्जाम में UPSSSC का जो एग्जाम्स हो रहा है, ठीक है, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पे बात करूँ UPSSSC के Junior Assistant का एग्जाम हो या आपका स्टेनो का, तो दोनों के लिए ही आपका जीके बहुत महत्वपूर्ण है। इस चीज़ को आपको नोट करते चलना है। तो यहाँ पर आज बात करेंगे राजकीय प्रतीक की, उत्तर प्रदेश के राजकीय प्रतीक की। तो उत्तर प्रदेश के राजकीय प्रतीक की अगर बात करूं तो उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु क्या है? देखिए यहाँ पर अगर बात आती है राजकीय पशु, तो राजकीय पशु क्या है उत्तर प्रदेश का? वो है आपका बारहसिंगा, ठीक है। क्या है आपका? बारहसिंगा, बारहसिंगा राजकीय पशु है। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करें राजकीय पक्षी की, तो राजकीय पक्षी क्या है? यह आपका सारस या किराच, ठीक है, आपका सारस या आपका किराच, ठीक है। तो इसे किराच, इसमें से आपको राष्ट्रीय पक्षी हो जाएगा। उसके बाद राजकीय वृक्ष की अगर बात करें तो वृक्ष क्या है? उसके बाद यहाँ पे अगर वृक्ष की बात की जाए तो वृक्ष क्या है आपका? अशोक, ठीक है, राजकीय वृक्ष क्या है आपका? अशोक। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करें पुष्प की, तो पुष्प क्या है? वो है आपका पलास, ठीक है, क्या आपका? पलास, राजकीय पुष्प। उसके बाद राजकीय चिन्ह की अगर बात करें, राजकीय चिन्ह, तो राजकीय चिन्ह क्या है? एक व्रत में आपकी क्या है? दो मछली हैं, ठीक है, एक व्रत में, एक व्रत में दो मछली, ठीक है, एक व्रत में दो मछली और एक आपका तीर धनुष है, ठीक है, और आपका एक तीर धनुष है। तो ये राजकीय चिन्ह है और ये आपका उन्नीस सौ अड़तीस से स्वीकृत है, ठीक है, कब से? उन्नीस सौ अड़तीस से स्वीकृत है, ठीक है, उन्नीस सौ अड़तीस में आपका स्वीकृत हुआ था और जब से ही आपका राजकीय चिन्ह है। उसके बाद राजकीय खेल की अगर बात करूं तो खेल क्या है राजकीय? तो राजकीय जो खेल है वो है उत्तर प्रदेश का हॉकी। ठीक है, उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल क्या है आपका? हॉकी। उसके बाद राजकीय भाषा की अगर यहाँ पे बात की जाए भाषा की, तो भाषा क्या है? अगर भाषा का क्वेश्चन पूछता है तो अब आपकी हिंदी पहली है और दूसरी है आपकी उर्दू। ठीक है, दूसरी क्या है आपकी? उर्दू। तो इस चीज़ को यहाँ पर नोट कर लेना, दूसरी क्या आपकी? उर्दू। तो पहली हिंदी है, दूसरी उर्दू है। अब राजकीय नृत्य की अगर बात करूँ, नृत्य क्या है? राजकीय नृत्य, तो नृत्य आपका कथक। ठीक है, तो राजकीय नृत्य क्या है आपका? कथक है। तो जितने भी क्वेश्चन मैं आपके करा रहा हूँ UPSSSC के जितने भी एग्जाम्स होंगे उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। ठीक है, Junior Assistant वगैरह के लिए तो हैं ही, बाकी आपकी जो परीक्षाएं होंगे उसके लिए भी ये महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बात करेंगे, आगे बात करेंगे। देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन अगर मैं यहाँ पे आपसे पूछूं, उत्तर प्रदेश का नामकरण कब हुआ था, यानी कि उत्तर प्रदेश का नामकरण कब हुआ था, तो इस क्वेश्चन पे अगर आपसे पूछ लिया जाए, देखिए तो आज का जो उत्तर प्रदेश है वो पहले आपका क्या था, ये आपका मध्य देश था। ठीक है, पहले क्या था आपका, ये मध्य देश था। ठीक है, जिसे आपका आर्यव्रत भी कहते थे। ठीक है, आर्यवर्त भी कहते थे, तो आर्यवर्त भी कहते थे। और आपको संयुक्त प्रांत के नाम से भी जाना जाता था। ठीक है, इसे काय के नाम से जाना जाता था? संयुक्त प्रांत के नाम से भी इसे जाना जाता था। ठीक है, तो इस चीज़ को यहाँ पर नोट कर लेना। वैदिक काल में इसे, अगर वैदिक काल की बात करूं तो इसे वैदिक काल में ब्रह्मर्षि देश के नाम से भी पुकारा जाता था। ठीक है, ब्रह्मर्षि देश के नाम से भी इसे पुकारा जाता था। ठीक है, तो वैदिक काल में इसे ब्रह्मर्षि देश के नाम से ही पुकारा जाता था। अब यहाँ पर 1836 में, देखिए 1836 में इसे उत्तरी पश्चिमी प्रांत, 1836 में क्या कहा गया आपको इसको? उत्तरी पश्चिमी प्रांत, उत्तरी पश्चिमी प्रांत। ठीक है, 1836 में उत्तरी पश्चिमी प्रांत और 1877 में, 1877 में से उत्तरी पश्चिमी प्रांत अवध। ठीक है, उत्तरी पश्चिमी प्रांत अवध के नाम से पुकारा गया। ठीक है, उत्तरी पश्चिमी पश्चिमी अवध, उत्तरी पश्चिमी प्रांत अवध के नाम से इसे, ठीक है, उसके बाद इसमें और आपका आगरा किसके नाम से, और आपका आगरा के नाम से इसे कहा जाने लगा, ठीक है, आगरा का नाम इसे कहा जाने लगा था 1902 में। अब यहाँ पे अगर बात करूँ 1902 में इसका नाम संयुक्त प्रांत, सॉरी 1902 में आगरा और अवध संयुक्त प्रांत इसका नाम दिया गया था। 1902 में क्या दिया गया था इसे? आगरा, आगरा और अवध संयुक्त प्रांत, ठीक है, और अवध संयुक्त प्रांत का नाम इसे दिया गया था 1902 में। उसके बाद 1937 में अगर इसकी बात करूं 1937 में तो इसका नाम संयुक्त प्रांत कर दिया गया था। क्या कर दिया गया था आपका? संयुक्त प्रांत 1937 में, ठीक है। अब उसके बाद 1950 में क्या किया गया इसका नाम? 1950 से संयुक्त प्रांत का नाम उत्तर प्रदेश कर दिया गया 19 जनवरी, ठीक है, ये आपका जनवरी 1950 से इसका नाम क्या कर दिया गया? उत्तर प्रदेश रखा गया, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन में पूछ लेता है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश का नामकरण में ये पूछ लेता है। इसे मध्य मध्य देश भी, आर्यावर्त भी, संयुक्त प्रांत भी कहा जाता था, ठीक है। वैदिक काल में महर्षि देश, 1836 में उत्तरी पश्चिमी प्रांत, 1870 में उत्तरी पश्चिमी प्रांत अवध और आगरा, 1902 में आगरा और अवध संयुक्त प्रांत, 1937 में संयुक्त प्रांत और जनवरी 1950 से इसे जो कहा गया है उत्तर प्रदेश कहा गया है, ठीक है। तो इन चीज़ को नोट कर लेना। चलिए उसके बाद आगे बात करते हैं जो आपके क्वेश्चन आते हैं। देखिए अब उत्तर प्रदेश में प्रथम क्या है उसकी बात करूं। उत्तर प्रदेश में प्रथम जितना भी करा रहा हूं सारे मोस्ट हैं, इसमें से क्वेश्चन आपके बन जाते हैं, ठीक है। उत्तर प्रदेश में प्रथम, तो उत्तर प्रदेश में प्रथम की बात करेंगे, प्रथम क्या चीज़ है। देखिए यहाँ पर अगर बात करूं राज्यपाल की, प्रथम राज्यपाल की अगर बात की जाए, राज्यपाल कौन था प्रथम राज्यपाल, ठीक है। तो प्रथम जो राज्यपाल थी तो वो थी श्रीमती सरोजनी नायडू, ठीक है। कौन थी? श्रीमती सरोजनी नायडू, श्रीमती सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू, ठीक है, राज्यपाल। और ये देश की प्रथम महिला राज्यपाल थी। एक चीज को इसके एक चीज और नोट कर लेना यहाँ पर, देश की प्रथम महिला राज्यपाल, प्रथम महिला राज्यपाल थी। ठीक है, तो इस चीज़ को भी यहाँ पर नोट कर लेना। उसके बाद प्रथम मुख्यमंत्री की अगर बात की जाए, मुख्यमंत्री प्रथम मुख्यमंत्री, तो प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे उत्तर प्रदेश के? वो थे आपके पंडित गोविंद बल्लभ पंत। ठीक है, पंडित गोविंद गोविंद बल्लभ पंत, तो ये प्रथम मुख्यमंत्री थे। उसके बाद विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष की बात करूं, विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष, विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष, तो यहाँ पे अगर प्रथम अध्यक्ष की बात करूं तो वो कौन थे आपके? राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन। ठीक है, राजश्री राजश्री पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम दास टंडन। ठीक है, तो ये प्रथम विधानसभा अध्यक्ष थे। अगर बात करें विधान परिषद के प्रथम सभापति की, विधान परिषद के प्रथम सभापति, विधान परिषद के परिषद के प्रथम सभापति, तो विधान परिषद के प्रथम सभापति की अगर बात करूं तो वो थे श्री चंद्रपाल। ठीक है, कौन थे? श्री चंद्रपाल। ठीक है, तो इस चीज़ को यहाँ पर नोट कर लें, चलता नोट नोट करते चलना। ठीक है, प्रथम महिला मुख्यमंत्री की बात करूं, प्रथम महिला मुख्यमंत्री, तो महिला मुख्यमंत्री की बात की जाए, मुख्यमंत्री कौन थी? तो वो थी आपकी सुचित्रा कृपलानी। ठीक है, सुचित्रा कृपलानी, श्रीमती श्रीमती सुचित्रा कृपलानी, सुचेता कृपलानी। तो ये प्रथम मुख्यमंत्री थी उत्तर प्रदेश की। उसके बाद उत्तर प्रदेश के प्रथम विश्वविद्यालय की अगर बात करें, विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय, तो उत्तर प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा है आपका? वो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय। ठीक है, कौन सा आपका? इलाहाबाद विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय। ठीक है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय आपका अठारह सौ सतासी में बना। ठीक है, उसके बाद प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लगा यहाँ पर, अगर उसकी बात करें राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन कब लगा प्रथम? तो यहाँ पर जो लगा था वो लगा था 25 फरवरी से आपका 25 फरवरी से 26 फरवरी 1900, देखिए यहाँ पर सन लिख देता हूँ, 25 फरवरी, 25 फरवरी 1968 से 26 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर तक राष्ट्रपति शासन यहाँ पर रहा। ठीक है, तो प्रथम राष्ट्रपति शासन की बात कर रहा हूँ मैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे अगर बात करूँ जो पूछता है प्रथम वन्य जीव परीक्षण संगठ-, संगठन की स्थापना कब करी गई थी। ठीक है, तो यहाँ पर अगर बात करूँ वन्य, प्रथम वन्य जीव परीक्षण संगठन की स्थापना, परीक्षण संगठन की स्थापना, परिरक्षण, परिरक्षण संगठन की स्थापना, तो स्थापना की अगर बात करूं इसकी तो कब हुई थी? देखिए तो यहाँ पर प्रथम वन्यजीव परीक्षण की स्थापना जो हुई थी आपकी, अगर इसकी बात की जाए तो ये हुई थी आपकी 1956 में। ठीक है, कब हुई थी आपकी? 1956 में, उत्तर प्रदेश में। ठीक है, 1956 में। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और आता है आपका, देश की प्रथम वायु डाक सेवा। ठीक है, प्रथम देश की प्रथम वायु डाक सेवा, वायु डाक सेवा, तो ये कहाँ से स्टार्ट हुई थी आपकी? ये हुई थी नैनी और प्रयागराज के बीच। ठीक है, कहाँ पर हुई थी? नैनी, नैनी और प्रयागराज के बीच। ठीक है, प्रयागराज के बीच कब हुई थी आपकी? 1911 में। ठीक है, 1911 में हुई थी। ये क्वेश्चन भी पूछ लेता है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे अगर बात करूँ प्रथम विधानसभा का गठन कब हुआ था? प्रथम विधानसभा का गठन, तो यहाँ पर पूछ लेता है प्रथम, प्रथम विधानसभा का गठन, तो प्रथम विधानसभा का जो गठन हुआ था तो हुआ था आपका 8 मार्च उन्नीस सौ बावन को। ठीक है, उन्नीस सौ बावन को, 8 मार्च उन्नीस सौ बावन को इसका गठन हुआ था। उसके बाद अगर यहाँ पे क्वेश्चन पूछे आपसे प्रथम दलित महिला मुख्यमंत्री, ठीक है, प्रथम दलित महिला मुख्यमंत्री, महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो वो थी आपकी सुश्री मायावती। ठीक है, सुश्री मायावती।
तो प्रथम दलित मुख्यमंत्री थी ये, ठीक है। अब चलिए आगे बात करते हैं जो इसमें पूछता है आपका, अगर यहाँ पे पूछे इलाहाबाद उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश अगर पूछता है आपके इलाहाबाद, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के, उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, अगर इसकी बात की जाए मुख्य न्यायाधीश की तो ये कौन थे? देखिए जो थे ये न्यायमूर्ति वाल्टर मॉर्गन थे, ठीक है। कौन थे आपके? न्यायमूर्ति, न्यायमूर्ति, न्यायमूर्ति वाल्टर मॉर्गन थे, ठीक है, वाल्टर मॉर्गन थे। तो ये कब से कब तक थे अगर इनकी बात करूं तो ये आपके रहे 1866 से 1871 तक, ठीक है। तो इस चीज़ को यहाँ पर भी नोट कर लेना। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करूं जो इसमें क्वेश्चन बनता है, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश स्वतंत्र भारत के, ठीक है। अगर स्वतंत्र भारत की अगर यहाँ पे बात की जाए, स्वतंत्र भारत के, ठीक है, स्वतंत्र भारत के मुख्य न्यायाधीश की अगर बात की जाए, स्वतंत्र भारत के मुख्य न्यायाधीश, तो वो कौन थे? अगर ये क्वेश्चन पूछ ले आपसे तो यहाँ पे अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है, देखिए इलाहाबाद उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? न्यायमूर्ति वाल्टर मॉर्गन। अगर स्वतंत्र भारत के पूछता है तो, तो कौन थे आपके? न्यायमूर्ति कमलकांत वर्मा, ठीक है, न्यायमूर्ति कमलकांत वर्मा, न्यायमूर्ति कमलकांत वर्मा, कमलकांत वर्मा थे, ठीक है, स्वतंत्र भारत के। और ये जो रहे 1946 से 1946 से 1947 तक, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आपको नोट कर लेना है, ये भी एग्जाम्स में पूछ लेता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करूँ, जो अगला क्वेश्चन बनता है वो पूछता है आपसे, देखिए राज्य का प्रथम एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय कौन सा है, ठीक है। अगर यहाँ पे आपसे पूछे राज्य का प्रथम, राज्य का प्रथम एकमात्र जो है आपका मुक्त विश्वविद्यालय, मुक्त विश्वविद्यालय, विश्वविद्यालय, तो वो कौन सा है? तो ये आता है आपका राजश्री टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, ठीक है। कौन सा आपका? राजश्री टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, ठीक है।
राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, ठीक है, विश्वविद्यालय। तो ये कहाँ पर आपका? प्रयागराज में है, ठीक है, कहाँ पर आपका? प्रयागराज में, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आपको नोट कर लेना है, ये भी एग्जाम्स में कभी कभार पूछ लेता है। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करें, उसके बाद जो क्वेश्चन बनता है, देखिए प्रथम राज्य के प्रथम लोक आयुक्त की बात करूँ, राज्य के प्रथम लोक आयुक्त, प्रथम लोक आयुक्त की अगर बात की जाए तो कौन थे? यहाँ पे थे वो आपके न्यायमूर्ति श्री विश्वधर दयाल, ठीक है, न्यायमूर्ति न्यायमूर्ति श्री विश्वभर दयाल, तो विश्वभर दयाल, ठीक है। तो ये थे प्रथम लोकायुक्त। तो ये कब से कब तक थे? यहाँ पर अगर बात करूँ 1977 से 1982 तक, ठीक है। तो इस चीज़ को भी नोट कर लेना यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करूँ जो क्वेश्चन बनता है राज्य के प्रथम मुख्य सचिव, ठीक है, राज्य के प्रथम मुख्य सचिव, मुख्य सचिव कौन थे? तो यहाँ पे अगर ये क्वेश्चन पूछे प्रथम मुख्य सचिव कौन थे, तो वो थे आपके श्री भोलानाथ झा, ठीक है, श्री भोलानाथ झा, भोलानाथ झा, ठीक है, भोलानाथ झा थे, ठीक है। ये कब से कब तक थे? अगर इनकी बात करूं तो ये रहे आपके 1947 से उन्नीस सौ उनचास तक, ठीक है। तो इसको भी नोट कर लेना। उसके बाद यहाँ पे अगर क्वेश्चन पूछता है आपसे प्रथम राज्य के प्रथम मुख्य निर्वाचन अधिकारी, तो यहाँ पर अगर बात करूँ राज्य के प्रथम मुख्य निर्वाचन अधिकारी की अगर बात करूँ, राज्य के प्रथम मुख्य निर्वाचन अधिकारी, मुख्य निर्वाचन अधिकारी की, तो ये कौन थे अगर इनकी बात की जाए निर्वाचन अधिकारी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करूँ तो ये थे आपके जे के टंडन, ठीक है, जे के टंडन, जे के टंडन थे प्रथम मुख्य निर्वाचन अधिकारी, ठीक है। ये कब तक रहे आपके 1950 से उन्नीस सौ सत्तावन तक, ठीक है। तो ये रहे।
तो देखिए जितना भी मैंने आपके लिए कराया है सारा मोस्ट है, आप इस चीज़ को नोट करते चलें। तो ये सारा मोस्ट है अपना, तो इस चीज़ को नोट कर लेना। यहाँ पर जितना भी कराया है मैंने अब तक सारा मोस्ट है। और आपका इस टॉपिक में आज को मैं यहीं पर ख़त्म करता हूँ इसको, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश का जो चैप्टर था हमारा उत्तर प्रदेश का संक्षिप्त अवलोकन के नाम से, वो मैंने आपको इसमें पहला करा दिया है। अब इसमें दूसरा टॉपिक मैं इसमें आपको आगे कराऊंगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश का जितना भी GK होगा मैं सारा आपका कंप्लीट इसमें करा दूंगा, ठीक है। इससे आपका कोई भी क्वेश्चन बचकर नहीं जाएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली क्लास के साथ। अगर आप चैनल पर अभी भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी एग्जाम्स के GK और जीएस वगैरह की जानकारी यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से मैं आपको देता रहता हूँ। तो फिर मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।